नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। राजस्थान में सबसे ज़्यादा चर्चा में रहने वाले नेताओं में कर्नल सोनाराम चौधरी का नाम भी सबसे आगे आता है। कर्नल सोनाराम चौधरी को लेकर कल खबर आई कि सोनाराम चौधरी अब बीजेपी को छोड़ कांग्रेस की शरण में जाएंगे और इस खबर की उन्होंने खुद पुष्टि की। लेकिन कुछ देर बाद ही सोनाराम चौधरी ने अपना फैसला बदल लिया। उन्होंने खुद जानकारी दी कि वह भाजपा का साथ नहीं छोड़ेंगे। उन्होंने नहीं छोड़ने का कारण भी बताया है। कर्नल सोनाराम चौधरी ने सोशल मीडिया के जरिए बताया है कि मेरा कांग्रेस में शामिल होना लगभग तय था, परंतु राष्ट्रहित, समाज एवं कार्यकर्ताओं की भावनाओं को ध्यान में रखते हुए पार्टी का साथ देने का निर्णय मैं ले रहा हूं। जब से कर्नल सोनाराम का टिकट बीजेपी ने काटकर कैलाश चौधरी को दिया है, उसके बाद सोनाराम चौधरी की पार्टी से नाराजगी साफ दिखाई दे रही है। परंतु फिलहाल सोनाराम चौधरी बीजेपी का साथ देने का निर्णय लिया है। वह अपना फैसला है वो बदल चुके हैं। बाड़मेर और जैसलमेर की राजनीति समेत पूरे राजस्थान में हमेशा चर्चाओं के केंद्र में रहे हैं कर्नल सोनाराम चौधरी। राजस्थान की तमाम न्यूज़ सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।